नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. दोस्तों, आज मैं बात करूंगा उत्तर प्रदेश की। आप कहेंगे कि इकोनॉमी का हिसाब किताब में उत्तर प्रदेश की क्या है, उत्तर प्रदेश की आर्थिक नीतियां या अर्थव्यवस्था की बात कर रहे हैं? जी नहीं, मैं उत्तर प्रदेश चुनाव की बात कर रहा हूं जो कि अगले साल के शुरू में होने वाले हैं और वो बहुत महत्वपूर्ण चुनाव होंगे क्योंकि उससे शायद तय होगा कि नरेंद्र मोदी 2024 में वापस आएंगे या नहीं। आप कहेंगे इकोनॉमी के हिसाब किताब में ये शो में इसके बारे में क्यों बात कर रहे हैं? क्योंकि मेरा मानना है मोदी सरकार की जो आर्थिक नीतियां हैं वो बिल्कुल इस तरीके से किए जाते हैं ताकि चुनाव जीते जा सकते हैं। इसमें कोई बुराई नहीं है क्योंकि लोग चुनाव जीतते हैं, जीतने के लिए ही लड़ते हैं। पॉलिटिकल पार्टी पार्टी है तो चुनाव जीतना है, और जब वो सरकार में आते हैं तो जो चीज़ें करते हैं उससे अगर वो कर पाए तो चुनाव जीतते हैं, अगर ठीक से नहीं कर पाए तो चुनाव हार जाते हैं। अब आप देखिए कि मैं ये क्यों कह रहा हूँ। इसके पीछे मैं यूपी की जातिवादी राजनीति की बात करूंगा। जब हम कास्ट की बात करते हैं या जातियों की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में आता है वर्ण, यानी हम कहते हैं सवर्ण लोग हैं, उसके बाद आते हैं ओबीसी, अदर बैकवर्ड कास्ट, और उसके बाद आते हैं दलित और आदिवासी, और साथ में अल्पसंख्यक लोग भी हैं। और इसी के जो अलग अलग गठबंधन होते हैं इन लोगों के बीच में, उसी से तय होता है कौन जीतेगा। और हमारा मानना रहा है ज़्यादातर लोगों का कि देखिए जो दलित हैं वो तो Mayawati के बसपा के साथ हैं, जो ओबीसी हैं उनमें से ज़्यादातर वोट देते हैं तो आ, समाजवादी पार्टी को देते हैं, और ये दो पार्टियां अगर साथ में आ गई तो उनको कोई हरा नहीं सकता। यही लगा था 2019 में भी कि जब Mayawati और Akhilesh Yadav साथ आ गए थे तो लगा था कि इनको कोई हरा ही नहीं सकता और BJP ज़्यादा से ज़्यादा 80 में से लोकसभा सीट 80 में से हो सकता है कि 10-12 जीत ले, उससे ज़्यादा नहीं जीत पाएगी। लेकिन BJP ने लगभग 2014 वाला अपना जो टैली है उसको दोहराया था। कैसे दोहराया? क्योंकि उन्होंने जो जातीय समीकरण है, जो ओबीसी और दलितों के बीच का समीकरण है, उसमें सेंध लगाया। और ये सेंध कैसे लगाया? ये सेंध इस तरह लगाया क्योंकि BSP यानी कि बसपा जो Mayawati की पार्टी है, वो लगभग एक दलितों में से एक जाति को रिप्रेजेंट करती है, उसको ही सबसे ज़्यादा बढ़ावा दिया है। जब भी वो राजनीति में, जब वो उसकी सरकार रही है तो उन पर आरोप लगे हैं कि जिस जाति से वो बिलोंग करती है उसी जाति को सबसे ज़्यादा मिला है और बाकी जो दलित जाति है उनको कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। ये सच है नहीं है, लेकिन पब्लिक में यही माना जाता है। उसी तरीके से ये भी माना जाता है कि अगर हम देखें कि समाजवादी पार्टी जब पावर में थी तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा यादवों को हुआ, बाकी जितने भी छोटे छोटे ओबीसी ग्रुप है उनको कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फिर से मैं कह रहा हूँ कि सच है नहीं है ये अलग बात है, लेकिन पब्लिक परसेप्शन बहुत बड़ी बात होती है और पब्लिक परसेप्शन में यही माना जाता है और जो लोग इसमें है वो भी खुद इसी को मानने लगते हैं। अब BJP ने क्या किया? BJP ने इसमें सेंध लगाया है। जो मोस्ट बैकवर्ड कास्ट है और जो महादलित हैं, जो सबसे ज़्यादा गरीब है इन ग्रुप में, उनमें सेंध लगाया है। और इसी के चलते Mayawati और Akhilesh Yadav जब साथ आए फिर भी वो गठबंधन काम नहीं कर पाया, BJP आगे बढ़ गई। आप कहेंगे ये तो सिर्फ पॉलिटिक्स है, राजनीति है, इसमें कहीं पे Hindutva है तो कहीं पे थ्री आर्टिकल 370 है, कहीं पे राम मंदिर का मुद्दा है, इसी के चलते ये लोग साथ में आए। लेकिन इससे पहले क्यों नहीं आए थे? क्योंकि मोदी सरकार ने जो बहुत ही अच्छी तरह से किया है और ये ज़्यादातर लोग आ, शायद जानते नहीं हैं या मानते भी नहीं हैं, मैं लगातार कहता रहा हूँ कि जो अति गरीब हैं, जो सबसे गरीब हैं, उनको उन्होंने बहुत सारा बहुत सारे सरकारी प्रोग्राम उन तक पहुंचाया है। चाहे वो आप जो बैंक अकाउंट में पैसा डालना, चाहे आप उज्ज्वला स्कीम में गैस देना, चाहे फ्री राशन देना, इन सब का जो फ़ायदा हुआ है वो अति गरीबों को पहुंचा है। नौकरी नहीं मिली है, काम नहीं मिला है, रोजगार नहीं मिला है, लेकिन बहुत सारे जो सरकारी सिस्टम है, सरकारी स्कीम है, सरकारी योजना है, उन तक पहुंचाया गया है। और ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि आ, हमारे देश में काम के अवसर कम हैं, आय के अवसर बहुत कम हैं। तो जो सबसे गरीब हैं वो सिर्फ अगर सरकार से उनको महीने में तीन चार हज़ार रुपए किसी तरीके से मिल जाए, आ, सस्ते में अनाज मिल जाए या फ्री में राशन मिल जाए, खाना बनाने के लिए एक एलपीजी एक बार मिल जाए, तो उनको उससे बहुत फ़ायदा पहुंचता है अति गरीब लोगों को। तो मेरा मानना है यही है अर्थनीति, यानी कि आर्थिक नीतियाँ, मोदीनॉमिक्स जिसको हम कहते हैं, कि सबसे गरीब जो हैं उनको कुछ पहुंचाओ ताकि वो उनका नाक पानी से ऊपर रहे, वो डूब ना जाए। चाहे पूरी अर्थव्यवस्था डूबते ही रहे, लेकिन जो सबसे गरीब लोग हैं उनको थोड़ा सा फायदा पहुंचना चाहिए। और मेरा मानना है कि यूपीए के तुलना में जो सबसे गरीब लोग हैं उनको, उनका सिचुएशन मोदी सरकार में थोड़ा सा बेहतर हुआ है। और ये मैं बेहतर कह रहा हूँ, इस तरीके से बेहतर कह रहा हूँ कि बेहतर का मतलब क्या है कि हमारे देश में तीस प्रतिशत लोग क्या लोग ऐसे हैं जो दिन में तीस रुपए से भी कम पर जीते हैं। तो उनको अगर वो तीस के जगह चालीस रुपए मिल जाए तो उसी से वो खुश हो जाते हैं थोड़ी देर के लिए। और क्योंकि उनको अगर लगे कि देखिए हमारे साथ जो पार्टियां थी, चाहे वो बसपा हो चाहे वो आ, समाजवादी पार्टी हो, इन लोगों ने तो हमारे लिए कुछ नहीं किया और मोदी जी ने आके किया है, तो वो मोदी और BJP के साथ खड़े हो जाते हैं। और यही है यूपी पॉलिटिक्स की आर्थिक नीतियां। और इसीलिए योगी सरकार भी कहीं ना कहीं गरीबों तक कुछ ना कुछ पहुंचाती है। गरीब जब मैं कहता हूं, मैं अति गरीब की बात कर रहा हूं, ऐसे लोग जिनको हम गरीब भी नहीं सोचते, जिनको हम देखते भी नहीं है, जो हमें दिखते भी नहीं है, वो इतने गरीब हैं हमें दिखते नहीं है। हम जब गरीब सोचते हैं तब हम इन उन लोगों को सोचते हैं जो सबसे नीचे के तीस परसेंट हैं, उनसे ऊपर है, जो हमारे घर में काम करते हैं, ड्राइवर का काम करते हैं, कोई घर पे झाड़ू पोछा देते हैं, उनको हम गरीब मानते हैं। जो सबसे गरीब लोग हैं वो इनसे भी गरीब है। जब नोटबंदी का टाइम आया था तब मैंने भी सोचा था कि गरीब लोग मोदी के खिलाफ चले जाएंगे, लेकिन मुझे बाद में पता चला जब मैंने आंकड़े देखे कि हमारे देश में इतने लोग हैं जिन्होंने कभी 500 या 1000 का नोट देखा ही नहीं है, उनको तो कोई फर्क नहीं पड़ा नोटबंदी से, वो तो खुश होंगे बल्कि कि नरेंद्र मोदी ने जो सेठ लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, उनको टाइट कर दिया। और यही हमारे इलेक्शन में उसके बाद हमने देखा 2017 में भी हमने देखा कि कितने लोगों ने कहा कि नोटबंदी से अमीरों को प्रॉब्लम हुआ है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। तो मोदी सरकार और योगी सरकार की जो योजना है वो सबसे गरीब तक पहुंचती है, थोड़ी बहुत मदद, ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत भी नहीं है। आप देखिए छः हज़ार रुपये साल में आप अगर पीएम किसान में मिलता है तो वो भी किसान के लिए बहुत होता है, जो अति गरीब किसान है, क्योंकि सालाना उनका किसान खेती से रोजगार वही दस बारह हज़ार से ज़्यादा नहीं होता है, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा बीस हज़ार रुपये जो गरीब किसान है साल में उनको मिलता है। तो उसके ऊपर अगर छः हज़ार रुपये मुफ्त का मिल जाए तो आप सोच लीजिए उनके लिए क्या फ़र्क पड़ता है। तो जब अति गरीब को, जो सबसे गरीब को हैं, उन तक सरकारी योजनाएं पहुंचाई जाती है तो क्या होता है, आप जानते हैं कि जो सबसे गरीब है उनमें से ज़्यादातर अति पिछड़े यानी कि मोस्ट बैकवर्ड कास्ट होंगे और महादलित जो कि दलितों में भी सबसे गरीब हैं। तो ये इन लोगों में एक वो पैदा होता है कि सरकार हमारे लिए है। और यही लोगों ने जाकर 2019 में जाकर नरेंद्र मोदी सरकार को वोट दिया था। 2017 में भी BJP को वोट दिया था, क्योंकि योगी तो बाद में चुने गए थे, पहले BJP के नेता के या चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट के तौर पे नहीं आए थे। तो यही चीज फिर से दोहराने की कोशिश कर रही है मोदी सरकार। और क्या इस पे ये कामयाब रहेगी वो तो हमें देखना पड़ेगा। क्या कोविड के चलते जो हुआ है उससे अब ये जो पूरा पॉलिटिक्स है ये थोड़ा सा वीक हो गया है, ये भी हमें पता चलेगा अगले साल के शुरू में। और जब वो पता चलेगा तो 2024 का भी थोड़ा बहुत हमें भनक लगेगी।